Hello everyone, welcome to Techpass Master. So आज की इस स्मॉल वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम किसी भी लिस्ट से उसकी करंट इंडेक्स को गेट कर सकते हैं और इंडेक्स के साथ साथ हम वैल्यू को भी गेट करेंगे। सो, यहाँ पे हमारे पास Kotlin के अंदर कुछ वे होते हैं जिसके थ्रू हम अपने इंडेक्स को गेट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन होता है कि हम फॉर ईच लूप का यूज़ कर सकते हैं लिस्ट से इंडेक्स को गेट करने के लिए। एंड दूसरा ऑप्शन होता है कि हम यहाँ पे instead of using for each loop हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं फॉर ईच इंडेक्स्ड लूप, जो कि एक इनलाइन फंक्शन है। तो जो इनलाइन फंक्शन है हमारा ये फॉर ईच इंडेक्स लूप, इसके अंदर हम क्या करेंगे, एरे पास करेंगे एज ए इनपुट, और ये हमें क्या करेगा, जो भी हमारे एरे का इंडेक्स है और वैल्यू है वो हम प्रिंट करा सकते हैं। तो सिंपल से हम क्या करेंगे, जो हमारे पास लिस्ट होगा उस लिस्ट पे हम ट्रेवर्स करेंगे फॉर ईच इंडेक्स लूप के थ्रू, और उसके बाद हम अपने इंडेक्स को और एलिमेंट्स को ईजी तरीके से गेट कर सकते हैं। So without any further discuss move करते हैं इंटेलिजे आइडिया के अंदर, एंड उसके बाद हम देखते हैं कि कैसे हम फॉर ईच इंडेक्स लूप को यूज कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है इंटेलिजे आइडिया को। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास Kotlin नेम का पैकेज है, इस पर क्लिक करेंगे और न्यू पे जाएंगे, और न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे हम एक Kotlin क्लास फाइल लेंगे और यहाँ से फाइल सेलेक्ट करेंगे और इसका जो नेम है वो रख देते हैं यहाँ पे हम फॉर ईच इंडेक्स्ड। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे मेन फंक्शन बनाते हैं एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, एक लिस्ट बनाते हैं, एरे लिस्ट। सिंपल से हम क्या करेंगे, कोर्सेज बनाएंगे, यहाँ पे कोर्स ले लेते हैं, कोर्स लिस्ट कर देते हैं एंड उसके बाद इसको हम करते हैं यहाँ पे एरे ऑफ, और यहाँ पे जितने भी एलिमेंट्स हैं हमारे उसको हम पास कर देते हैं। फर्स्ट जैसे कि हम यहाँ पे कर देते हैं सी कर लिया एंड उसके बाद सी प्लस प्लस। सो यहाँ पे हमने एक लिस्ट बना दिया जिसमें हमने कुछ एलिमेंट पास कर दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास जो कोर्स लिस्ट है इसके ऊपर हम क्या करेंगे, ट्रेवर्स करेंगे। तो सिंपल से हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोर्स लिस्ट है जो हमारा, इसको लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम डॉट प्रेस करेंगे। डॉट प्रेस करने के बाद यहाँ पे सिंपल सबको क्या करना है, जो हमारे पास इनलाइन फंक्शन है फॉर ईच इंडेक्स्ड, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन लेते हैं फॉर ईच इंडेक्स्ड। तो जैसे आप सेलेक्ट करोगे आपके पास यहाँ पे इंडेक्स आ जाएगा एंड उसके बाद इसको हम चेंज कर देते हैं, इसको कर देते हैं वैल्यू। एंड उसके बाद ये जो हमारे पास लैम्डा फंक्शन है इसके अंदर हम क्या करेंगे, अपने वैल्यू को इजी तरीके से प्रिंट करा सकते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सिंपल सा स्ट्रिंग के अंदर इंडेक्स पास करते हैं और उसके बाद यहाँ पे स्ट्रिंग इंटरपोलेशन का यूज करते हैं, जिसके लिए हम यहाँ पे डॉलर का यूज करेंगे। और ये जो हमारा इंडेक्स है इस वाले इंडेक्स को यहाँ से हम सिंपल सा पास कर सकते हैं एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से स्पेस देंगे और ये जो हमारा वैल्यू है इस वैल्यू को भी हम यहाँ पे प्रिंट कराते हैं। तो ये जो हमारा वैल्यू है इसको भी हम क्या करेंगे, यहाँ से स्ट्रिंग इंटरपोलेशन का यूज़ करते हैं और ये हो गया हमारा वैल्यू। तो सिंपल से हम क्या करेंगे, यहाँ पे रन वाले बटन पे क्लिक करते हैं और यहाँ से इसको रन करके चेक करते हैं। सो अभी आप देख सकते हो जो हमारा करंट इंडेक्स है वो प्रिंट हो गया एंड इंडेक्स के साथ साथ हमने क्या किया, इस वैल्यू को भी यहाँ पे प्रिंट करा दिया। सो, यहाँ पे हमने सक्सेसफुली जो इंडेक्स है और जो वैल्यू है उसको हमने गेट कर लिया लिस्ट के अंदर से। सपोज uh, करो कि अभी हमें क्या करना है कि यहाँ पे जो हमारे पास ये एलिमेंट है जावा, इस वाले वैल्यू को गेट करना है उसके इंडेक्स के साथ। सो, इसको हम यहाँ पे कंडीशन के थ्रू भी गेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इफ करेंगे और हमारे पास जो वैल्यू है इस वैल्यू में एक हम कंडीशन लगा देते हैं कि अगर ये इक्वल होता है जावा के तो वो क्या करेगा, जो हमारा इंडेक्स है इसको हम क्या करेंगे, कट करेंगे और यहाँ से पेस्ट कर देंगे इसके अंदर। और अभी हम इसको रन करते हैं। सो, अभी आप देखोगे जो हमारे पास वैल्यू है जावा, उसका जो करंट इंडेक्स है वो है हमारे पास टू। सो पर्टिकुलर अगर किसी भी आपको एलिमेंट्स का इंडेक्स गेट करना है तो आप यहाँ से कंडीशन का यूज कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपको सारे एलिमेंट्स के इंडेक्स को प्रिंट कराना है तो सिंपल से आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे किसी भी कंडीशन को चेक करने का रिक्वायर्ड नहीं है, सिंपल से आपको यहाँ से बाहर इसको पेस्ट कर देना है। तो इससे क्या होगा कि जो भी आपका एलिमेंट का इंडेक्स है वो वन बाई वन करके प्रिंट हो जाएगा। सो अभी हमने क्या किया यहाँ पे कि जितने भी हमारे एलिमेंट्स है उनको हमने प्रिंट करा दिया with index and value. And उसके बाद हमने क्या किया कि पर्टिकुलर किसी भी एलिमेंट्स का अगर हमें इंडेक्स निकालना हो तो हम यहाँ पे किस कंडीशन का यूज कर लेंगे, यहाँ पे if, if का कंडीशन लगाएंगे एंड उस वाले वैल्यू के इंडेक्स को हम गेट कर सकते हैं। सपोज करो कि आपको यहाँ पे देखना है कि हमारे पास ये जो Kotlin है वो किस इंडेक्स पे है, यानी कि इसका जो करंट इंडेक्स है Kotlin का वो हमें प्रिंट कराना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा जो हमारे पास वैल्यू है, वैल्यू के जगह पे हम क्या करेंगे, इंडेक्स लिखेंगे। इंडेक्स लिखने के बाद यहाँ पे जो डबल कोट में जावा है इसको हटा देंगे यहाँ से। सो, जैसे कि आपको पता है कि जो हमारे पास लिस्ट होता है उसकी इंडेक्सिंग यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होता है। तो अगर यहाँ से हम काउंट करते हैं जीरो वन टू थ्री, तो यहाँ पे अगर हम कंडीशन लगाते हैं कि जो इंडेक्स है हमारा वो अगर इक्वल होता है थ्री के, यानी कि जो हमारा इंडेक्स अगर इक्वल हो जाता है थ्री के, तो जो भी वैल्यू थ्री पे होगा उसको हम यहाँ पे प्रिंट करा सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कट करेंगे इसको, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं एंड उसके बाद इसको हम रन करके चेक करते हैं। तो अभी आप देखोगे यहाँ पे हमारे पास जो इंडेक्स थ्री है उसका जो वैल्यू है वो Kotlin है। सपोज करो कि हमें इंडेक्स वैल्यू फोर पे देखना है कि कौन सा एलिमेंट है, तो यहाँ पे हम फोर करेंगे और यहाँ से इसको रन करेंगे। तो अभी देखो यहाँ पे जो वैल्यू है वो है पाइथन।
और यहाँ पे इंडेक्स वैल्यू जो है वो प्रिंट हो रहा है। सो आई होप आपको यहाँ पे फॉर ईच इंडेक्स लूप का यूज करना आ गया होगा कि कैसे हम इसको यूज करते हैं। सो फॉर ईच इंडेक्स जो लूप है वो काफी ईजी कर देता है हमें किसी भी लिस्ट से उसके इंडेक्स और वैल्यू को गेट करने के लिए। सो आई होप आपको ये अंडरस्टैंड हुआ होगा। सो, मिलते हैं ऐसे फिर इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। सो, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।